हेलो दोस्तों, अगर फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi STUDY में। दोस्तों बड़ी खबर यहां पर है कि हो सकता है जो आपके बीटीसी के एग्जाम जो अप्रैल के लास्ट में पीएनपी ने बोला था, हो सकते वो टल के मई के लास्ट तक हो सकते, जो कि जो कि पहले ही पीएनपी ने बताया था कि मई के लास्ट में हम आपका पेपर करवाएंगे, ठीक है ना। चूँकि दोस्तों आपको पता है कोरोना के बढ़ते कोरोना बढ़ने की वजह से दोस्तों यहाँ पर आप लोग ई पेपर में आप देख सकते हो तेईस मार्च दो हज़ार इक्कीस का पेपर है, दैनिक जागरण का पेपर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो। टलेंगे यूपी बोर्ड की परीक्षाएं, जो कि यूपी बोर्ड की जो परीक्षाएं हैं वो भी टलने की बात की जा रही है दोस्तों, वो परीक्षाएं भी टल सकती हैं। और जाहिर सी बात है अगर यूपी बोर्ड की परीक्षाएं टल रही है तो आपकी भी परीक्षाएं टलेंगी, ठीक है ना। बड़ी खबर दोस्तों यहाँ पर है कि पंचायत चुनाव के चलते अब अब चौबीस अप्रैल से नहीं मई के पहले सप्ताह से शुरू होंगी जो परीक्षाएं हैं, वो मई के पहले सप्ताह से शुरू होंगी। कार्यक्रम के लिए लेनी होगी अनुमति, ठीक है ना। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की बात यहाँ पर हो रही है। सत्ताईस मार्च से चुनाव की अधिसूचना जारी कर सकता है आयोग। तीस अप्रैल तक मतदान खत्म होकर तीन चार मई को मतगणना संभव। बड़ी खबर दोस्तों यहाँ पर यही है कि टलेंगे यूपी बोर्ड की परीक्षाएं। तो दोस्तों पहले ही आपको बताया गया था कि हो सकता है बीटीसी के एग्ज़ाम के जो है, ठीक है ना, चूँकि दोस्तों आपको पता है यार पंद्रह दिन पहले, ठीक है ना, पंद्रह दिन पहले जो फॉर्म हैं वो भराए जाते हैं। कौन से फॉर्म आपको पता है ना, एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो भराए जाते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एग्जामिनेशन फॉर्म भराए जाते हैं और अभी यहाँ पर बात ये हुई है कि हम जो परीक्षा का कार्यक्रम है वो देंगे, कब देंगे, सात से दस यानी दस अप्रैल तक कहने का मतलब देंगे। और उसके बाद दोस्तों एकदम से अभी कोई भी एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड जानकारी नहीं कि एग्जामिनेशन फॉर्म कब भराए जाएंगे और उसके पंद्रह दिन बाद या बीस दिन बाद एग्जाम होते। तो फिर दोस्तों वैसे भी थोड़े बहुत चांस जो हैं वो नहीं दिख रहे हैं, लेकिन हाँ ऐसा हो सकता है कि अगर जैसे ही तुरंत उधर परीक्षा की डेट घोषित हो उसके बाद तुरंत ही जो एग्जामिनेशन है फॉर्म वो अप्लाई का होने लगे और उसके बाद then तीन दिन का टाइम होता है, तीन दिन में आपके एग्जाम हो जाएंगे पूरे के पूरे। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बड़ी खबर आज के पेपर में निकल के आ रही है, तो इससे दोस्तों यही पता चल रहा है कि हो सकता है आपके एग्जाम भी पोस्टपोन कर दिया जाए मई के लिए, ठीक है ना। बड़ी खबर है दोस्तों, यहाँ पर सरकार ने यही फैसला लिया है, यूपी सरकार ने। आप लोग देख सकते हो यार, कोई फेक न्यूज़ नहीं है, आप लोग देख सकते हो सीधे सीधे ई पेपर पे जाके आप लोग दैनिक जागरण के पेपर फर्स्ट पेज पे आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। फर्स्ट पेज पे या सेकंड थर्ड पेज पे आप लोग देख सकते हो, ये जानकारी आपको विस्तृत रूप से यहाँ पर आप लोग जाके पढ़ सकते हो, ठीक है ना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग फैला दीजिए अपने दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अगर कोई भी अपडेट आता है तो आपके साथ सबसे पहले शेयर कर दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।